Hello guys, welcome back Moin Tech Support. CorelDRAW के इस tutorial में आज हम एक अट्रैक्टिव डिज़ाइन क्रिएट करेंगे, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा या फिर अभी डिस्प्ले पे देख पा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक न्यू पेज ले लेते हैं। इस प्लस पॉइंट पर क्लिक करेंगे जिससे कि हमें एक न्यू पेज मिल जाएगा। सबसे पहले हम एक टेक्स्ट टाइप करेंगे, तो टेक्स्ट टूल में जाएंगे, टेक्स्ट टूल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट आप लिख सकते हैं। यहाँ मैंने सॉल्यूशन टाइप कर लिया और इसका जो साइज़ है उसको थोड़ा इंक्रीज़ कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इसका जो फ़ॉन्ट स्टाइल है उसको हम चेक चेंज करेंगे। अभी हम इसको सेलेक्ट करके इसका साइज़ और इंक्रीज़ कर लेंगे। इसके बाद में इसको एक बार इसके ऊपर क्लिक करेंगे और कंट्रोल डी बटन प्रेस करेंगे तो इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट हो जाएगा। ये हमने इसका एक दूसरा डुप्लीकेट क्रिएट कर लिया। जो नीचे वाली कॉपी है इस कॉपी को क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसकी जो आउटलाइन है हम इसको आउटलाइन देंगे। देखिएगा यहाँ कॉर्नर में नीचे एक आउटलाइन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करेंगे तो ये आउटलाइन के लिए एक विंडो ओपन हो जाएगी, या फिर आप अपने कीबोर्ड से एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करेंगे तब भी ये विंडो आपको मिल जाएगी। इसके बाद इसमें आउटलाइन तकरीबन टेन आउटलाइन इसमें दे देंगे। ये दस का हमने आउटलाइन दे दिया। इसके बाद जो डैशेज है इसमें से ये जो ऑप्शन है इसका राउंड कॉर्नर, इसको हम क्लिक करेंगे और इसके बाद में आपको राउंड कैप ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इन दोनों ऑप्शन को क्लिक करते हुए इसको हम ओके कर देंगे टेन आउटलाइन देके। और ये जो फर्स्ट वाला पोर्शन है हमारा जो ऊपर है इसको हम क्लिक करेंगे और इसके अंदर वाइट कलर फिल कर देंगे। अब इसको ये पहला पोर्शन तो हमारा सेलेक्ट है, अभी जो नीचे वाला पोर्शन है इसको शिफ्ट के साथ में सेलेक्ट करेंगे तो ये दोनों सेलेक्ट हो जाएंगे और अपने कीबोर्ड से सी और ई बटन प्रेस करेंगे तो इस तरह से दोनों एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो जाएंगे। अभी हम देखिएगा यहाँ साइड में एक टूल है, इसमें बहुत सारे टूल्स हैं। इसके अंदर एक Blend Tool आपको मिलेगा। अब हम Blend Tool पर चलेंगे। यहाँ साइड में देखिएगा एक Blend Tool का ऑप्शन है, इसमें ब्लेंड ये साइड में लिखा है, इसको हम क्लिक करेंगे और जो ब्लैक वाला पोर्शन है इस ब्लैक पोर्शन को पकड़ के इस तरह से हम इसको ड्रैग करके छोड़ेंगे तो इस तरह का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा यहाँ से। अब हम फिर से पिक टूल पे जाएंगे और जो ऊपर वाली कॉपी है इसको हम थोड़ा सा इस तरह से ऊपर की साइड में उठा देंगे। बाहर क्लिक करेंगे एक बार, फिर पिक टूल से इस ऊपर वाली कॉपी को ऐसे उठाएंगे तो एक डिज़ाइन यहाँ से क्रिएट हो जाएगा। अब देखिएगा इसको ठीक से हम देख नहीं पा रहे हैं, इसको ठीक से कैसे देखेंगे, इसके लिए हम एक रेक्टेंगल यहाँ से ड्रॉ करेंगे और इसको इतना बड़ा एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेंगे।
इसके ऊपर हम एक कलर देंगे, इसमें लाइक हम यहाँ देखिएगा ब्लू कलर दे देते हैं और ब्लू कलर के बाद पिक टूल पे जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और इसको हम ऑर्डर से सेंड टू बैक कर देंगे। तो ये जो टेक्स्ट है हमारा इसके ऊपर की साइड पे आ जाएगा। अभी हम जो बॉक्स है इसको क्लिक करेंगे और क्लिक करते हुए यहाँ से एफ अलेवन बटन प्रेस करेंगे। एफ अलेवन प्रेस करने के बाद में एक विंडो ओपन हो जाएगी और इसके अंदर जो भी आप कलर रखना चाहते हैं, मैंने यहाँ से ब्लू रखा हुआ है, ब्लू अप रख लेंगे या कोई और भी कलर इसमें रख लेंगे। यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा ब्लेंड ट्रांजिशन, इसमें इलिप्टिकल फंक्शन फिल के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिएगा चेंज हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब जो हमने टेक्स्ट इसमें टाइप किया है इसकी ऊपर वाली जो कॉपी है, जो फर्स्ट कॉपी है इसकी, इसको क्लिक करेंगे और अपने कीबोर्ड से न्यूमेरिक साइड से प्लस बटन को प्रेस करेंगे और प्लस प्रेस करने के बाद इसमें कलर रेड कलर फिल कर देंगे। अब देखिएगा यहाँ जो वाइट कलर का पोर्शन है, इस वाइट कलर के पोर्शन को हम एक बार क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ ट्वेंटी कॉपीज़ इसके अंदर है, यहाँ से तकरीबन इसको थ्री हंड्रेड कॉपीज़ कर लेंगे, जिससे कि जो हल्का सा ब्लर इसमें नज़र आता है वो नहीं आएगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इसके बाद जो ऊपर की कॉपी है वो हमने रेड की है, आप कोई भी इसमें कलर फिल कर सकते हैं। नीचे वाले पोर्शन को हम यहाँ से एक बार क्लिक करेंगे, जो हमारा ब्लैक पोर्शन हमें यहाँ से नज़र आता है, इसको हम कोई भी डिफरेंट कलर यहाँ से डाल सकते हैं। मैंने देखिएगा यहाँ से ये ब्लू कलर इसमें दे दिया। अगर ब्लू दिया है तो इसका शेड अलग आता है और अगर कोई और कलर इसमें डालेंगे तो उसका अलग-अलग आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और अगर अभी, अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे channel Moin Tech Support को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching this video. Have a nice day.